गढ़चिरौली जिले में भामरागढ़ तालुका एक दूरस्थ आदिवासी बहुल क्षेत्र है और आदिवासी मड़िया में तालुका माहवारी की आदिवासी महिलाएं अभी भी सदियों पुरानी परंपरा का हिस्सा है।
भामरागढ़ छत्तीसगढ़ की सीमा से लगे गढ़चिरौली जिले में एक प्रकृति समृद्ध आदिवासी बहुल तालुका है। समाजबंद इस मुद्दे पर मड़िया जनजाति के साथ काम कर रहा है, जो समय समय पर गोंड और आदिम आदिवासी है। इसके बारे में वैज्ञानिक ज्ञान की कमी, मासिक धर्म में उपयोग करने के लिए संसाधनों की कमी के साथ साथ मासिक धर्म की कुछ पारंपरिक प्रथाओं ने यहाँ महिलाओं के लिए गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं पैदा कर दी हैं। भामरागढ़ और कुछ तालुका में मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को चार पाँच दिनों के लिए घर से दूर एक अलग झोपड़ी में रहना पड़ता है, जिसे मड़िया भाषा में कुरमा घर कहा जाता है। छोटी सी झोपड़ी में बिजली, पानी, साफ सफाई, फर्श, पर्याप्त जगह, साफ सुथरी छत, आराम के लिए साफ सुथरे बिस्तरों की कमी है। इस दौरान पुरुषों को छूने से घर में आने से काम नहीं चलता। एक आदमी के लिए फुटपाथ पर चलना संभव नहीं था, जिसे उसने पहले देखा था। हालांकि अब इसमें कुछ हद तक ढील दी गई है, लेकिन दिन प्रतिदिन के अधिकांश व्यवहारों में अस्पृश्यता बनी हुई है। वहीं बारिश के मौसम में कई महिलाओं, लड़कियों की जान चली जाती है, क्योंकि घर में अक्सर सांप और बिच्छू काट लेते हैं और काटने के बाद भी अस्पताल में सिर्फ पुरुष ही होते हैं। इसके बावजूद कुरमा एक सामाजिक प्रथा है और आज भी इसका पालन किया जाता है। आदिवासी समुदाय को शिक्षित करना आवश्यक है, जो मूल रूप से प्रकृति उपासक और मातृभूमि है। हालांकि ऐसा किए बिना कुछ संस्थान और सरकारी एजेंसियां अच्छी तरह से सुसज्जित, अच्छी तरह से घर बना रही है। महिलाओं को न्यूनतम स्वच्छता और सुरक्षा की आवश्यकता है, लेकिन अस्थायी साधनों का सहारा लेने की बजाय समाज को आत्मज्ञान के माध्यम से समाज को सहज रूप से बदलने का प्रयास करने की आवश्यकता है और इसलिए यह एक सत्य का प्रयोग है। इस संस्था द्वारा शुरू किया गया था। पंद्रह से बाईस अप्रैल तक भामरागढ़ क्षेत्र के अठारह गांवों में शिविर का आयोजन किया गया। उसके बाद गांव की एक जागरूक बालिका को स्वास्थ्य कार्यकर्ता के रूप में चुना गया। छह माह बाद विभिन्न गांवों में इसी तरह के शिविर लगाए जाएंगे। महाराष्ट्र, पुणे, कोल्हापुर, सतारा, सांगली, nagpur, गढ़चिरौली, बुल्ढाना, चंद्रपुर, वर्धा, यवतमाल, मुंबई आदि से शिविर के लिए कुल पैंतालीस बालक बालिकाओं का चयन किया गया है। आदिवासी क्षेत्र में रहने वाले प्रत्येक पुरुष और महिला से बात करना, उनकी धारणाओं, विचारों को समझना, समूह में पी पाली संवाद सत्र आयोजित करके अतीत के शरीर विज्ञान की व्याख्या करना, पाली के बारे में बुनियादी जानकारी देना, महिलाओं को कपड़े के पैड का उपयोग करना सिखाना, ड्रामा स्ट्रीट ड्रामा ने मासिक धर्म के दौरान स्वच्छता, उचित आराम, पर्याप्त आहार और स्वास्थ्य देखभाल के महत्व पर जोर दिया। चामोर्शी से B C N news के लिए बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।